अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का टॉपिक जो है सिक्स डिस्कस करेंगे, फाइव हमने डिस्कस किया, first year computer IT पढ़ रहे थे और आईसीएस की बुक है ये। आज हम पढ़ेंगे डिजिटल कैमरा क्या होता है। तो डिजिटल कैमरे के बारे में हम डिस्कस करेंगे। डिजिटल कैमरा जैसे कि आप अपनी पिक कैप्चर करते हैं मोबाइल के ज़रिए, कैमरे के ज़रिए, तो वो जो होती है आप लोगों की वीडियो आउट, ठीक हो गया। तो digital camera is input device, ये एक input device है, वीडियो input device है, ठीक है। इट स्टोर इमेज डिजिटली तौर पे क्या करती है, इमेज को स्टोर करती हैं इन मेमोरी, मेमोरी में, देन रिकॉर्डिंग्स ऑन फिल्म। आप देखते होंगे फिल्में वगैरह आप लोगों ने देखी होंगी, वो डिजिटल कैमरे से कैप्चर की जाती हैं, ठीक है, वीडियो भी और ऑडियो भी, ठीक है। तो the pictures take with digital camera can be transferred to the computer system. और डिजिटल कैमरा क्या है, पिक्चर्स को किस में, computer में क्या कर देता है, ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है। और इसके अंदर हम क्या करते हैं, ट्रांसफ़र होने के बाद यहाँ पे many digital camera allow to the user edit the image. कुछ कैमरे ऐसे होते हैं उसके अंदर आप लोग जो है अपनी इमेज को एडिट कर सकते हैं, ठीक है। एडिट मीन क्या कि उसको जूम कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, ये सारी सिचुएशंस हैंडल कर सकते हैं। यहाँ तक आप लोगों ने डेफिनेशन ले लेनी है, शॉर्ट में आता है। अब हम पढ़ेंगे what is output device क्या होती है जी। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे what is output device. Output device क्या होती हैं, जो हमें आउटपुट देती हैं। तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन है और आप लोगों को बताऊं, मैंने एक दिन आ, अपने बच्चे से पूछा what is soft copy क्या होती है, बल्कि बच्चे से नहीं किसी से आ, मैंने पूछा, इंटरव्यू में ले लिया तो उसको पता नहीं सॉफ्ट कॉपी क्या होती है और hard copy क्या होती है। लेकिन मैं आप लोगों को क्लेरिफाई कॉन्सेप्ट करवाऊँगा और इंशाल्लाह आप लोगों को तमाम किस्म की इंफॉर्मेशंस हैं वो मैं आप लोगों को दूंगा। Output device की पहले हम जो है या आउटपुट क्या है इसकी इसकी जो है हम डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। दी डाटा जो है दैट हैज़ बीन प्रोसेस्ड, अगर डाटे को प्रोसेस्ड किया जाए इन टू द यूज़फुल इंफॉर्मेशन, मालूमात के लिए, इस कार्ड आउटपुट। जैसे कि आप लोगों ने इंफॉर्मेशन की डेफिनेशन को पढ़ा कि ये थोड़ी सी विंडो में इंस्टॉलेशंस हो रही हैं इसलिए ये चीज़ें आ रही, माजरत करूँगा। तो क्या होती है, डाटे को प्रोसेस करती हैं, इंफॉर्मेशन में इस कार्ड आउटपुट कहलाती है। जो हमें तमाम किस्म की मालूमात मिलती हैं वो आउटपुट कहलाती हैं, ठीक है।
तो the output is of two types, two types होती हैं, एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट होती है और एक hard copy आउटपुट होती है। सॉफ्ट कॉपी क्या होती है, आउटपुट क्या होती है वो देखें। सॉफ्ट कॉपी जो होती है आपके जो माजरत थोड़ी सी डिस्टर्बिंग हो गई थी। अच्छा, the output show the display screen is called soft copy, जो हमें वाओ आउटपुट। अब आ, इसके बाद क्या है, soft copy output is not attachable, it means can be जो है can not be attached, यानी कि ये सॉफ्ट कॉपी जो होती है, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जैसे आप मोबाइल में बुक पढ़ते हैं या कोई डॉक्यूमेंट्स पढ़ते हैं, इसे कहते हैं सॉफ्ट कॉपी। अगर आपके पास प्रिंटिंग चीज़ है, बुक जो आप हार्ड में nine tenth first year second year में पढ़ते हैं, ये हार्ड होती है, हार्ड बुक आपके सामने पड़े, इसे कहते हैं हार्ड आउटपुट कहते हैं या hard copy भी कहते हैं। दी आउटपुट प्रिंटेड होती है क्या on the paper is called hard copy output. The common जो डिवाइस uh, जो है प्रोड्यूस, इस लेक्चर में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अच्छा ठीक है। और इसके बाद है the output print on the जो है पेपर पे होती है वो क्या कहलाती है, hard copy output. And common device जो आउटपुट जो होती है वो हमें जो बुक की शक्ल में होती है वो हमारी क्या होती है, hard copy, ठीक है, यानी कि आउटपुट। आउटपुट डिवाइस कौन सी होती हैं उसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। The hardware components that use to receive information from the computer is called outputs. जो हार्डवेयर से हम चीज़ें रिसीव कर रहे होते हैं, ले रहे होते हैं, यानी computer के कंपोनेंट्स, वो क्या कहलाती हैं, आउटपुट डिवाइस। जैसे हम फिल्म कोई देख रहे हैं, आउटपुट डिवाइस टेक इंफॉर्मेशन मालूमात लेने के लिए होती है from the computer, convert into the form that understandables by the user, और अंडरस्टैंडेबल्स यानी कि समझ ही नहीं सकता बाय the user जो इसको इस्तेमाल कर रहा है। अब हम पढ़ेंगे कि आउटपुट की एग्जाम्पलें कौन सी हैं। मॉनिटर है, प्रिंटर है, उसके बाद स्पीकर है। अब मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को आवाज़ आ रही है स्पीकर, ठीक है। और प्रिंटर, प्रिंटर जो है कि आप लोग प्रिंट करके मॉनिटर है, आप लोगों को डिस्प्ले दिखा रहा होता है। This is very important question, difference between soft and hard copy क्या होती है, तो इसको आप लोगों ने कर लेना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार पेपर में आने वाला। Soft copy is the electrical form, electrical form में होती है, यानी कि जैसे कि आप लोग देख लें कि computer में पढ़ सकते हैं, मोबाइल में पढ़ सकते हैं। और ये जो होती है hard copy is In printing form it is easier to modify कर सकते हैं, इट इज़ जो है डिफ़िकल्ट टू मॉडिफाई, ठीक है, इसको करना मुश्किल होता है, ठीक है। यह तो ये आप लोगों ने जो चार पांच जो लाइंस हैं ये याद करनी। This is very important question, input device and output device. Input और आउटपुट डिवाइस की जो है ये आप लोगों ने अच्छी तरह से पढ़ना है और इसके अंदर भी आप लोग अगर देखें तो क्वेश्चंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, आता होता है। input device कौन सी होती हैं और आउटपुट। इनपुट वो होती हैं जिससे हम डाटा दे रहे हैं, माउस, कीपैड और इसके बाद माइक्रोफोन। आउटपुट वो होती हैं जो हमें डाटा दिखा रही होती हैं, डिस्प्ले कर रही होती हैं, मॉनिटर, प्रिंटर और स्पीकर, ठीक है। ये सारी आप लोगों ने एक्सप्लेनेशंस जो हैं कर लेनी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, पेपर में अक्सर लॉन्ग क्वेश्चन भी देता है और इसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन भी दे देता होता है। What is display screen? Display screen जो है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट्स हैं और इसके जो डिफरेंट किस्म की डिस्प्ले डिस्प्ले स्क्रीन की जो अदर फॉर्म्स हैं वो भी देखेंगे, यानी कि इसके मीन जो फ्यूचर हैं वो भी हम इंशाल्लाह देखेंगे। A display screen is also monitor simple screen. It is most commonly output device. It is used to display soft input. ठीक है, सॉफ्ट इनपुट हमें देती है, ये इसको दी जाती है, ये इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद these different types of display screens, different display screens can be distributes on this basics following features. तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट्स इसके फ्यूचर भी किए जाते हैं, ठीक है। डिस्प्ले स्क्रीन की आप लोगों को डेफिनेशन यहाँ तक कर लेनी है और फ्यूचर इसके क्या है, इसमें जो साइज़ होता है, कलर होता है, रेजोल्यूशन होती है और वीडियो डिस्प्ले अडॉप्टर होता है, ये आ, इसकी जो है फ्यूचर है, ठीक है। साइज़ क्या होता है, monitor are available in different size, different size में छोटे बड़े आप लोगों को मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दी साइज़ मॉनिटर जो पर्सनल computer है फॉर्म्स वो कितना है, फोर्टीन टू ट्वेंटी वन जो इंच होता है और the size of the monitors, ठीक है। और यू जो आप लोगों को दिखा रहा होता है वो कितनी इंच का होता है, चौदह इंच, पंद्रह इंच, जितना भी सतारह इंच, जितनी एलसीडी होती है उसी के अकॉर्डिंग होता है। कलर तो डिस्प्ले स्क्रीन can भी, अब देखें पहले जो थे ना कलर हमारे नहीं होते थे, वाइट होता था। अब जो है हमारे जो मोनीटर आ गए उसमें कलर आ गए, जैसे टीवी देख लें इसमें भी कलर आते हैं, यानी हमारी जो रंगीन पिक्चर आती है, ठीक है। इसको कलर के वाले वाले में आप लोगों ने पढ़ना है, the colours display screen output multiply colours, इसमें डिफरेंट किस्म के मल्टीप्लाई जो हैं वो कलर किए जाते हैं, ठीक है। अभी जो इनकी डिस्प्ले होती है, ठीक है, मल्टीप्लाई कलर होते हैं, आप रंगीन आप लोगों को वीडियो मिलती है। पहले वाइट होती थी। तो the R G B display screen can create twenty two fifty six colours इसमें मौजूद होते हैं, थाउजेंड्स। देखें, ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। और इसके बाद आप लोगों ने R G B stand for red green and blue colour, ठीक है। तो ये आप लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चन भी आपका आ सकते हैं, what is display screen, और शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है। रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन क्या होती है इसकी, जो आ, आप लोग देखते हैं पिक्सल वगैरह होते हैं, इनकी रेजोल्यूशन कम करनी हो, लाइट कम करनी हो या कुछ चीज़ और जो कम करनी। All characters image on display screen make to pixels, dots pixel पे ही बनती है इसकी तस्वीर जो होती है। Resolutions of the monitors is a number pixels कितने पे करनी है, सतारह बाई अठारह करनी है, जितनी भी करनी, जैसे आप लोग देखते रहते हैं इस तरह से। इसके बाद काफ़ी ज़्यादा लेक्चर जो है डिस्टर्ब हुआ है मेरा यहाँ पे, और मैं काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ हूँ, यकीन माने। It is it is image जो होती है shape of the display screen की, high numbers of pixels means shapes image, कम कर लो ज़्यादा कर लो जितने पिक्सल करने हैं। अब वीडियो वाला आप देखें, a video screen must be have video display, video display और उसके बाद अडॉप्टर अटैच विद इसके computer डिस्प्ले ग्राफ और ग्राफिक, उसके मुताबिक जो है computer जो अटैच होता है किसके साथ, डिजिटल ग्राफिक के साथ, ठीक है, डिस, डिस्प्ले ग्राफिक के साथ। It also called video graph card भी कहलाता है, यानी ग्राफिक कार्ड भी कहते हैं इसको। It is a circuit board determinates the following thinking, ठीक है। इसके अंदर चीज़ें होती हैं जिस, जिस तरह से रेजोल्यूशन कम कम कर लो, नंबर ऑफ़ कलर, कलर की रेजोल्यूशन कम करना है, speed which of which is image pairs of display screen, इसकी जो स्पीड है उसे कम करना है, जो भी आप लोगों ने काम करना है। तो ये नेक्स्ट जो चीज़ें आ रही हैं ये एक एक दो दो लाइन आप लोगों ने याद कर लेनी है, ठीक है। वी जी ए क्या होता है, वीडियो ग्राफिक रे होता है, और it supports कितने को कर रही होती हैं, सोलह टू दो सौ छप्पन को करती है, ठीक है। और इसमें कलर्स कितने होते हैं, फोर बिट्स होते हैं, ये आप लोगों ने खुद पढ़ना है। और एस वी जी ए क्या होता है, सुपर वीडियो ग्राफिक रे होता है, ठीक है। इसको भी आप लोगों ने खुद हैंडल करना है।
और इसके अंदर कलर्स कितने हैं, ये सारे के सारे आप लोगों ने याद कर लेने हैं एक दफ़ा अच्छी तरह से, ठीक है। उसके बाद discuss different types of display screen. तो सी आर टी होता है यानी मोनीटर, वो क्या होता है, पहले इस तरह से होता था, ठीक है। और मोनीटर की डेफिनेशन आप लोगों ने पढ़ लेनी है, वर्किंग किस तरह से करता है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप लोगों ने मोनीटर की डेफिनेशन जो है वो याद कर लेनी है, सी आर टी क्या होता है, ठीक है। तो इसके बाद आप लोगों ने नेक्स्ट क्या देखना है, नेक्स्ट इस चीज़ को भी जी, इसके बाद नंबर टू पे भी थोड़ी सी चीज़ों को क्लियरिफाई कर लेना है। L C D, L C D आप लोगों को पता ही है, इसकी भी आप लोगों ने डेफिनेशन जो छोटी सी है वो याद कर लेनी है। एल ई डी क्या होता है, इसकी भी डेफिनेशन जो है वो याद कर लेनी है। उसके बाद नेक्स्ट एक चीज़ और है, ये भी थोड़ी सी देख लेनी है। एक एल सी डी होती है, एक एल ई डी होती है। एल सी डी और एल ई डी में फ़र्क आप लोगों को आ जाता है, यानी कि डिफरेंट इनमें करना पड़ता है, यानी कि इनमें बिटवीन जो है आप लोगों ने करना होता है। तो ये आप लोगों की सी आर टी मोनीटर है, ये एल सी डी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने क्लेरिफाई कर लेनी। एडवांटेज देख लेनी है इन दोनों के, एडवांटेज क्या हैं, इसको भी आप लोगों ने अच्छी तरह से याद करना है। जैसे मैं अभी ये कह रहा था सी आर टी और एल सी डी इनके दरमियान जो फ़र्क क्या है वो देखना है। It is less expensive than L C D से ये लेस है और ये मोर एक्सपेंसिव इसके होते हैं, ठीक है। It take to more disk space और it take to less disk space और it is use to more energy than L C D monitor. और इसके अंदर जो होता है it is less energy than C R T monitors, ठीक है। इसके बाद it is use pictures tube technology, और इसके अंदर जो है कि आप लोगों की यू जो ट्यूब की टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं होती। ये आप लोगों ने विड्थ ये बड़ी होती है, इसकी छोटी होती है, ये काम छोटे छोटे आप लोगों ने करने हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ जाएगा प्रिंटर। लॉन्ग क्वेश्चन है और लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर हम पढ़ेंगे what is printer, printer क्या है, और इसके बाद हम पढ़ेंगे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है और इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है। ये दो हैं और इसके इंशाल्लाह दो लेक्चर करेंगे। लेक्चर नंबर मेरा ख्याल है सिक्स चल रहा है या फाइव, बहरहाल जो भी हुआ आप लोगों के सामने आ जाएगा। तो फिर हम प्रिंटर डिस्कस करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन पेपर में आता है बार बार प्रिंटर के बारे में, ठीक है। ये हमारा टॉपिक क्लियर हुआ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे बातचीत करेंगे, बल्कि आप लोगों को पढ़ाएंगे। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे। अब आपसे लेंगे इजाज़त। अगर कोई डिस्टर्बिंग हुई है इसके अंदर वीडियो के अंदर, क्योंकि सॉफ्टवेयर कुछ चल रहे थे वो डिस्टर्बिंग कर रहे थे, तो उनके लिए माजरत। आ, कोई समझ ना आ रही हो तो आप पूछ सकते हैं। मैंने फुल कोशिश की आप लोगों को पढ़ाने की, बट फिर भी कोई अगर चीज़ स्किप हो जाए तो ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।